नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों ग्वाइकम। इसका पूरा नाम है ग्वाइकम ऑफेनेलिस। यदि आपको कहीं भी दर्द की प्रॉब्लम है, पुराने सा पुराना दर्द आपको काफी लंबे समय से परेशान कर रहा है, तो उसमें ग्वाइकम मेडिसिन का यूज किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ग्वाइकम मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि इस मेडिसिन का यूज आपको किस तरह से करना है, किस पोटेंसी में इस मेडिसिन का हम यूज करेंगे, कब तक रेगुलरली इस मेडिसिन का हम यूज कर सकते हैं और किन किन बीमारियों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। कम से कम 10 बीमारी ऐसी होती है जिसमें ग्वाइकम मेडिसिन का यूज किया जाता है, पर पोटेंसी सबसे ज्यादा मायने रखती है कि हम मदर टिंचर फॉर्म में यूज करें, कब हमें पोटेंसी फॉर्म में यूज करनी चाहिए, कब तक रेगुलरली इस मेडिसिन का हम सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, पुराना से पुराना दर्द ये आपको काफी लंबे समय से परेशान कर रहा है, तब आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझे और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक जरूर लाइक कर दीजिए। यदि आप किसी डिजीज और बीमारी से लंबे समय से समय से सफर कर रहे हैं, यदि आप उससे रिलेटेड कोई भी मेडिसिन जानना चाहते हैं तो आप रात्रि 9 बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपको कमेंट में किसी भी तरह का रिप्लाई नहीं मिल पाता है तो रात्रि 9 बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करेंगे ग्वाइकम ऑफेनेलिस मेडिसिन के बारे में। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। यह ग्वाइकम मेडिसिन है, हमारे शरीर में बहुत ही अच्छा काम करती है। स्पेशली पुराने से पुराने दर्द में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। हम एक एक करके एक एक करके डिजीज को समझ लेते हैं कि किस डिजीज में कब हम इस मेडिसिन का यूज और किस पोटेंसी में कर सकते हैं। पहले नंबर पे आता है दोस्तों, यह टॉन्सिलाइटिस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यह एक तरह की गंभीर समस्या है, किसी को टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है, टॉन्सिल में सूजन आने लगती है, टॉन्सिल में पस वगैरह निकलने लगता है, टॉन्सिल रेड हो जाते हैं और काफी लंबे समय से पेशेंट टॉन्सिल से परेशान रहता है, तो उसमें टॉन्सिल में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। स्पेशली मदर टिंचर फॉर्म में इसका यूज करना है। एक कप पानी में 15 बूंद सुबह, 15 बूंद दोपहर में, 15 बूंद रात में। मैंने पिक्चर लगा दी, आप इसे अच्छी तरह से देख लीजिए। मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन का आपको सेवन करना है। दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों गाउट, गठिया, जिसे आप हिंदी नाम से भी जानते हैं, गठिया बाव इसे हिंदी में कहा जाता है। स्पेशली पुराने से पुराने गठिया में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब गठिया बाव की प्रॉब्लम हो जाती है तो ये जो एंड हमारे होते हैं टेढ़े एड़े हो जाते हैं, इसमें स्वेलिंग आ जाती है, इसमें सूजन आ जाती है और इसमें पेशेंट्स रेडनेस हो जाती है इसमें, और पेशेंट छूने तक नहीं देता, इतना ज्यादा दर्द होता है और न्यूराल्जिक पेन इसमें हमें देखने को मिलता है। तब हम पेशेंट्स को ग्वाइकम मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इस बात को आप विशेष ध्यान रखें। जिस तरह से न्यूराल्जिक पेन होता है तो उसमें आर्निका काम करती है, उसमें कोलोसिन काम करती है, उसमें मैकफॉस काम करती है, उसी तरह से इस मेडिसिन का यूज गुआइकम का यूज इस कंडीशन में किया जाता है। आप समझ गए होंगे कि यदि आपको गठुआ की प्रॉब्लम है, आपके ज्वाइंट में दर्द हो रहा है, हल्का सा न्यूरालजिक दर्द भी आपको बना रहता है, तो आप गुआइकम मेडिसिन यूज कर सकते हैं। जिन पेशेंटों को काफी क्रोनिक केस हो गया है, पुराने से पुराना दर्द हो गया है, तो आप थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। हायर पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज नहीं करना है, डॉक्टर की सलाह के अनुसार आप हायर पोटेंसी का यूज कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में डायरेक्ट टंग डोज लेंगे, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। कंटिन्यूस मेडिसिन का सेवन हम एक महीने तक करेंगे या फिर एक महीने से पंद्रह दिन तक यूज करेंगे और फिर मेडिसिन को स्टॉप कर देंगे। आपकी जो प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों रूमेटाइड अर्थराइटिस। जब पेशेंट्स को आरए पॉजिटिव पाया जाता है, जब भी पेशेंट ब्लड टेस्ट करवाता है तो आरए पॉजिटिव पाया जाता है, जिसमें यह एक तरह की ऑटो इम्यून डिजीज होती है और इसमें जो स्पेशली स्मॉल ज्वाइंट में हमेशा दर्द बना रहता है, पेशेंट्स दर्द से हमेशा परेशान रहता है और जो स्मॉल ज्वाइंट में जो दर्द होता है उसमें सूजन आ जाती है, उसमें रेडनेस भी आपको देखने को मिलती है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। मदर टिंचर फॉर्म में उसमें इस केस में आपको यूज करना है। एक कप पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात, कंटिन्यू छह महीने से आठ महीने तक इस मेडिसिन का आप सेवन करते रहे, आपकी जो दर्द की प्रॉब्लम है वह ठीक हो जाएगी। इतने अच्छे इसके रिजल्ट्स क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखने को मिले हैं, तो आप इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों साइटिका। साइटिका में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि साइटिका लेफ्ट साइडेड हो चाहे राइट साइडेड हो, दोनों में आप इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। इसका जो दर्द होता है, स्लिप डिस्क की जो पेशेंट्स को प्रॉब्लम होती है और वहां से जो एल फोर एल फाइव से जो दर्द निकल के आता है और रेडिएट करते हुए सीधे नीचे तक जाता है और पेशेंट्स पेशेंट को इतना सीवियर दर्द होता है कि पेशेंट छूने तक नहीं देता है और कई बार पेशेंट को दबाने से, मालिश करने से हल्का सा आराम महसूस होता है, तो गुआइकम मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। तो इस तरह से आपको साइटिका की प्रॉब्लम्स है, काफी लंबे समय से साइटिका से आप परेशान हो रहे हैं, काफी मेडिसिन आपने यूज कर ली है, तो गुआइकम का मदर टिंचर जरूर यूज करें या फिर थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का सेवन करें, ओनली फॉर ट्वेंटी फाइव डेज तक करें और फिर मेडिसिन को आप स्टॉप कर दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट आता है दोस्तों स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। स्लिप डिस्क में यदि आपको प्रॉब्लम हो गई है, बल्जिंग वहां पे आपको देखने को मिल रही है, तो अब आप इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। वहां से जो दर्द होता है वह करंट जैसा दर्द होता है, पेशेंट्स उठ बैठ नहीं सकता, इतना सीवियर दर्द पेशेंट में हमें देखने को मिलता है, या पेशेंट्स बैठा हुआ है और बैठ के उठने में अचानक से बहुत ज्यादा दर्द होता है, तब उसमें गुआइकम मेडिसिन का यूज किया जाता है। और जो दर्द होता है वह न्यूराल्जिया का दर्द होता है, यानी कि पेशेंट को तड़क जैसा दर्द होता है, करंट जैसा दर्द होता है, जिस तरह के आर्निका में यूज किया जाता है, मैकफॉस में उसमें यूज किया जाता है, कोलोसिंथ में करंट जैसा दर्द हमें देखने को मिलता है, इसी तरह से करंट जैसा दर्द हमें गुआइकम में भी देखने को मिलता है, तब इसमें गुआइकम मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को स्पेशली इस मेडिसिन का सेवन आपको करना है। यदि दर्द काफी लंबे समय से परेशान कर रहा है, आपकी जो डिजीज है वह क्रोनिक हो गई है, तब आप दो महीने तक भी इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों एंकल स्पॉन्डोलाइसिस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। पेशेंट्स काफी लंबे समय से परेशान रहता है, बहुत ज्यादा सीवियर दर्द उसमें हमें देखने को मिलता है, तब उसमें इस मेडिसिन का यूज मदर टिंचर फॉर्म में किया जाता है। एक कप पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में कंटिन्यूस मेडिसिन का सेवन आपको तीन महीने तक करना है। एंकल स्पॉन्डोलाइसिस की जो प्रॉब्लम है आपकी धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है। नेक्स्ट आता है दोस्तों ज्वाइंट पेन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है, चाहे वह स्मॉल ज्वाइंट हो चाहे वह बिग ज्वाइंट हो, काफी लंबे समय से आप परेशान हो रहे हैं, वहां पे अकड़न आपको देखने को मिलती है, वहां पे आपको स्टिफनेस आपको देखने को मिलती है, जैसे आपके घुटनों में दर्द है और आप बैठ के उठते हैं तो वहां पे अकड़न जैसी आपको देखने को मिलती है, करंट जैसा आपको वहां पे दर्द बना रहता है, तब आप गुआइकम का मदर टिंचर का सेवन आप कर सकते हैं। मदर टिंचर का सेवन आपको दो महीने, तीन महीने, चार महीने तक भी आप इस मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पोटेंसी के फॉर्म में इस मेडिसिन का यदि आप सेवन कर रहे हैं तो पच्चीस एक महीने तक आप बिना डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। यदि आगे मेडिसिन आप यूज करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस मेडिसिन का सेवन आपको करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट दोस्तों यह बैक पेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको बैक पेन की प्रॉब्लम है, कमर दर्द की आपको प्रॉब्लम है, जनरल यदि कमर दर्द की भी प्रॉब्लम है तो गुआइकम मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद शाम को ट्वेंटी फाइव डेज तक यूज करेंगे। इसके बाद मेडिसिन को आप बंद कर देंगे। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम आपको काफी लंबे समय से बनी है, नेक में हमेशा दर्द बना रहता है, इस तरह से घुमाने में आपको हमेशा दर्द बना रहता है, उसमें न्यूराल्जिया जैसा दर्द होता है, करंट जैसा दर्द होता है, तब इस मेडिसिन का सेवन आप कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। लंबर स्पॉन्डिलाइटिस, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि आपको एंकल पेन आपको हमेशा बना रहता है, उसमें तड़क जैसा हल्का सा दर्द होता रहता है, घुमाने में आपको हमेशा दर्द बना रहता है, तब भी आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। दोस्तों इस मेडिसिन का सेवन मदर टिंचर फॉर्म में भी किया जाता है। मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। पोटेंसी के फॉर्म में भी इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। दोनों में से किसी मेडिसिन का आप सेवन कर सकते हैं, पर पेशेंट की कंडीशन, पेशेंट की सिचुएशन के अनुसार इस मेडिसिन का सेवन किया जाता है। मदर टिंचर में किस तरह से करना है मैंने वीडियो में बताए हैं, और पोटेंसी में किस मेडिसिन को कई बार कई पेशेंट को कंफ्यूजन हो जाता है इस मेडिसिन का सेवन हम किस तरह से करें, खाना खाने के पहले करें या खाना खाने के बाद, खाना खाने के आधा घंटे पहले या खाना खाने के आधा घंटे बाद इस मेडिसिन का सेवन आप कर सकते हैं। और जो आ, हमारी जो मेडिसिन है वह आप चार बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज आप लेंगे, इस बात का हमको विशेष ध्यान रखना है। किसी पेशेंट को इसका जो है टेस्ट है वह थोड़ा सा एक्रिड होता है तो आप एक चम्मच पानी लेंगे, उसमें छह बूंद डाल लेंगे डाल लेंगे और सुबह शाम इस मेडिसिन का इस तरह से सेवन किया जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें।
आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर अपने फैमिली मेंबर्स में जरूर शेयर करिएगा ताकि उन्हें दर्द की जो प्रॉब्लम है वह भी पूरी तरह से ठीक हो सके। यदि आप किसी भी डिसीज से लंबे समय से सफर कर रहे हैं, यदि आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में अपना Whatsaap number दे देता हूं, आप हमसे भी ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।